शिक्षकों की Transfer Posting पॉलिसी आने के बाद शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव का एक बिल्कुल नया अंदाज आज देखने को मिला। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर s.siddharth आज नक्सल प्रभावित इलाके में थे, गया जिले में थे और गया जिले के बाराचट्टी में थे। वहां उन्होंने कई सारे स्कूलों का जायजा लिया है। तस्वीरें आपको दिखाते हैं जिस तरह से चर्चा में रहते हैं अक्सर डॉक्टर s.siddharth, जो शिक्षा विभाग के ACS हैं, वो अपने अंदाज को लेकर चर्चा में रहते हैं। जब शिक्षा विभाग की कमान उन्होंने संभाली थी तो लोकल ट्रेन पर चढ़ गए थे, उसके अलावा अचानक से स्कूल में पहुंच गए थे और गेट खटखटा रहे थे। तो ये तमाम तस्वीरें निकल के पिछले दिनों सामने आई थी। अब एक नई तस्वीर निकल कर सामने आई है और शिक्षा विभाग के जो ACS S.siddharth का फिर वही एक अंदाज, जो पुराना अंदाज है, वो देखने को मिला है। बीच में अगर यूँ कहें कि शिक्षा विभाग पर काफ़ी बड़ा प्रेशर था Transfer Posting पॉलिसी तैयार करने को लेकर। Transfer Posting की पॉलिसी काफ़ी लंबी वक्त तक खींच रही थी। पंद्रह दिन का वक्त लिया गया था, लेकिन तीन महीने से ज़्यादा का वक्त निकल गया था। Transfer Posting पॉलिसी तैयार नहीं हुई थी। वैसे में शिक्षा विभाग बार-बार सवालों के घेरे में आ रहा था। और अब जब कल Transfer Posting पॉलिसी का ऐलान कर दिया गया, हालांकि Transfer Posting पॉलिसी का ऐलान जरूर किया गया, लेकिन इसके बाद भी ये विवादों में फंस गई है। तमाम जो शिक्षक संघ है इस Transfer Posting पॉलिसी की भर्त्सना कर रहे हैं, उन्हें पसंद नहीं आ रहा है। जो पॉलिसी बनाई गई है उसमें बहुत सारी खामियां उन्हें दिख रही है। और इसमें साफ तौर पे ये कहा गया है कि पुरुषों और महिलाओं को बिल्कुल दो नज़रिए से देखा गया है, अलग-अलग देखा गया है। महिलाओं को जहां कुछ हद तक सुविधा दी गई है, लेकिन पुरुषों को अनुमंडल से बाहर कर दिया गया है, तो उन्हें गृह अनुमंडल नहीं मिलेगा। ऐसे में कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। लेकिन इस बीच बिल्कुल इन सब अगर कहा जाए आलोचनाओं से दूर डॉक्टर s.siddharth आज गया पहुंच गए, स्कूल में पहुंचे और स्कूल में पहुंचकर बच्चों से उन्होंने बातचीत की और बच्चों के बीच बैठकर उन्होंने मिड डे मील का स्वाद भी चखा। तस्वीरें आप देखिए, बिल्कुल उनका जो अंदाज है, जिस अंदाज में जाते हैं, बिल्कुल सहज अंदाज में जाते हैं बच्चों के बीच में, कोई कड़क अंदाज नहीं होता है उनका। बच्चों से बातचीत करते हैं उसी अंदाज में, बच्चों के बीच बैठकर खाते हैं उसी अंदाज में, वही सहज अंदाज में। तो ये जो अंदाज जो है फिर से एक बार देखने को मिला। और आज खास इसलिए भी था क्योंकि ये नक्सल प्रभावित इलाका था जहां डॉक्टर s.siddharth पहुंचे थे, गया जिले में पहुंचे थे। और गया जिले में जो वो Bihar झारखंड बॉर्डर पर गया जिले के जो नक्सल प्रभावित इलाके हैं वहां के स्कूलों का निरीक्षण उन्होंने किया। कई सारे स्कूलों में गए, गया के सुदूरवर्ती इलाकों में वो अकेले पहुंचे और स्कूलों का निरीक्षण किया उन्होंने। ACS डॉक्टर s.siddharth मिसाल पेश करते हुए स्कूल पहुंचे और शिक्षकों और छात्रों से बातचीत की। इनमें से कई ऐसे भी स्कूल हैं जिसे पूर्व में नक्सलियों ने उड़ा दिया था, यानी नक्सल प्रभावित इलाके में ACS थे और बिल्कुल भय भयमुक्त अगर कहा जाए इन इलाकों में बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। और उस बीच में ACS doctor S.Siddharth ने बिल्कुल बच्चों के बीच या फिर शिक्षकों के बीच भयाक्रांत उन्हें नहीं किया, बिल्कुल अपने सहज अंदाज में ही दिखे और उनसे चिर परिचित अंदाज में अपने उनसे बातचीत की, खाए पिया और ज़मीन पर बैठकर पंगत में जैसे बच्चे खाते हैं मिड डे मील में उनके साथ बैठे ACS साहब और उन्होंने भी खाया और मिड डे मील का स्वाद चखा उन्होंने। और शिक्षा विभाग के जब आला अधिकारी मौके पर मौजूद हों, स्कूल में मौजूद हों और जब बच्चे जान गए कि ये शिक्षा विभाग के अधिकारी हैं, बच्चे भी बहुत खुश थे कि बड़े अधिकारी महोदय आए हैं। तो ऐसे में बच्चे से बच्चों से उन्होंने बातचीत की, उनकी पढ़ाई लिखाई के बारे में पूछा, जानकारी ली कि कैसे पढ़ाई चल रही है और स्कूल की मूलभूत सुविधाओं को भी देखा कि स्कूल में क्या शौचालय की स्थिति है, किस तरह से पढ़ाई की जा रही है, बेंच डेस्क का क्या हाल है। और वन टू वन उन्होंने बातचीत भी की, प्रिंसिपल हो या फिर शिक्षक हो या फिर छात्र हो, सभी से उन्होंने बातचीत किया। उन्होंने शिक्षा विभाग के जो ACS doctor S.Siddharth ने गया के बाराचट्टी स्थित धनगाई मध्य विद्यालय का दौरा किया और इसके साथ ही कुरमावा स्थित उच्च माध्यमिक विद्यालय का भी उन्होंने निरीक्षण किया। यही नहीं, मध्य विद्यालय कठौतिया का भी उन्होंने जायजा लिया और छात्रों से बातचीत की। इसके बाद वे पूरे स्कूल का निरीक्षण करते दिखे और क्लासरूम में भी पहुंचे। वे कक्षा के शिक्षकों से सवाल जवाब करते हैं और फिर होमवर्क के साथ साथ छात्रों की पढ़ाई के बारे में भी उन्होंने पूछताछ की। इस दौरान पठन पाठन को लेकर शिक्षकों को दिशा निर्देश भी देते रहे। तो अगर यूँ कहें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव फुल एक्शन मोड में है। कल ही उन्होंने कहा था क्योंकि क्योंकि अब Transfer Posting पॉलिसी आ गई है। Transfer Posting पॉलिसी को लेकर शिक्षा विभाग काफ़ी उत्साहित है, क्योंकि जिस तरह से शिक्षा शिक्षा विभाग शिक्षकों की Transfer Posting की पॉलिसी को लेकर घिर रहा था जिस तरह से, और उसके बाद शिक्षा विभाग ने Transfer Posting की पॉलिसी को लागू कर दिया, तो उसके बाद शायद रिलैक्स मूड में आ गए हैं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर s.Siddharth, और उन्होंने अब फिर से एक बार स्कूलों का दौरा शुरू कर दिया है। और इस दौरे में वो गया ही पहुंच गए, नक्सल प्रभावित इलाके में पहुंच गए। उसमें कई ऐसे स्कूलों में भी गए जहां पूर्व में नक्सलियों ने उस स्कूल को उड़ा भी दिया था। तो ऐसे अंदाज जो है उनका फिर से एक बार देखने को मिला और ये जो अंदाज है जो बिल्कुल उनका जो चर्चा में बने रहते हैं, अक्सर इस तरह को लेकर चर्चा में रहते हैं। और ऐसे अगर स्कूल से इतर भी बात करें तो जब पहले भी डॉक्टर s.Siddharth का अंदाज देखने को मिलता था कि फुटपाथ पर ही बैठकर वो जो सड़क किनारे जो नाई काटते हैं बाल, उनसे बाल कटवाने लगते थे, सड़क किनारे किनारे सब्जी की खरीदारी करने लगते थे। तो इस तरह से लेकर वो चर्चा में बने रहते थे, जलेबी कचौड़ी खाने लगते थे सिद्धार्थ ठेले की। तो ये तमाम जो बातें हैं वो वो देखने को मिली थी, वो तस्वीरें देख देखने को अक्सर मिलती हैं। और अब शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव हैं, हालांकि उनके पास और भी कई जिम्मेवारियां हैं, कैबिनेट विभाग के भी अपर मुख्य सचिव हैं और मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव भी हैं। तो ऐसे में बड़ी जिम्मेवारियां हैं, लेकिन बड़ी जिम्मेवारी में सबसे बड़ी बात शिक्षा विभाग, जिस काफ़ी बड़ा विभाग है, जिसमें लगभग पौने छः लाख शिक्षक हैं और पौने छः लाख शिक्षकों के हिसाब से चलना होता है। उसके अलावा लाखों की संख्या में छात्र हैं, तो छात्रों के कोई पढ़ाई लिखाई का जिम्मा है, बड़ा बड़ी जिम्मेवारी है डॉक्टर s.Siddharth के पास, लेकिन इसके बीच भी वो सहज नज़र आते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है जो Transfer Posting पॉलिसी को लेकर जिस तरह से अभी किचकिच मचा हुआ है, पॉलिसी तो जारी ज़रूर कर दी गई और जो इंतज़ार था वो ख़त्म हो गया। और ख़ास करके जो एक लाख सतासी हज़ार जो सक्षमता पास शिक्षक हैं उन्हें बेसब्री से इंतज़ार था, क्योंकि वो पोस्टिंग के बाद rajyakarmi का दर्जा पा सकेंगे। तो ऐसे में वो भी एक बड़ी बात है। लेकिन कहीं ना कहीं जो ये Transfer Posting की पॉलिसी आई है वो ज़रूर विवादों में फंस गई है। लेकिन इस बीच जो है नहीं बदला है कोई अंदाज़, तो वो डॉक्टर s.Siddharth का, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव का, बिल्कुल सहज अंदाज में, बेलौस और बिंदास अंदाज में वो छात्रों के बीच हैं, शिक्षकों के साथ हैं और उनसे बातचीत कर रहे हैं, जानकारी ले रहे हैं और स्कूलों की व्यवस्था को सुधारने के लिए आगे के अपने मिशन में जुट गए हैं। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।